आज Raksha Bandhan Special हमने बनाया है काजू पिस्ता रोल। मार्केट से भी ज़्यादा स्वादिष्ट ये काजू पिस्ता रोल हमने बनाया है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है और बहुत ही आसान तरीके से बनाया है। इस वीडियो को देखकर आप लोग भी इस रक्षाबंधन पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
Hi everyone, welcome back to my channel. तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
काजू पिस्ता रोल बनाने के लिए हमने यहाँ पे काजू लिया है। हमने एक कटोरी काजू लेंगे यहाँ पे और इसी मेज़रमेंट के हिसाब से एक कटोरी हमको शक्कर लेना है। कटोरी आप याद रखिएगा। तो इस कटोरी से मान के चलिए हमने लिया है यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम काजू। साथ ही अंदर जो फिलिंग हम डालेंगे पिस्ता की, तो हमने देखिए यहाँ पे इस तरीके से पिस्ता ले लिया है। अभी हमें काजू को थोड़ा रोस्ट करना है, तो एक पैन ले लिया है हमने गैस पर। इसे हल्का सा हम रोस्ट करेंगे, ज़्यादा भी आपको सेकने की इसकी ज़रूरत नहीं है। एकदम हल्का सा हमें सेकना है और फिर हमें इसे ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद हम इसे चिकना एकदम पाउडर बना लेंगे इसका। अभी उसी पैन में हमने जो पिस्ता लिया हुआ है उस पिस्ते को आपको भी हल्का सा इसे भी रोस्ट कर लेना है। ये इस तरीके से इसे भी हमें ठंडा करना है, बाद में इसका पाउडर बनाना है मिक्सर जार में डाल के। तो अभी देखिए काजू हमारा दूसरी तरफ ठंडा हो गया था, तो हमें ये देखिए इस तरीके से हम मिक्सर जार में डाल के इसे अच्छा चिकना सा इसका पाउडर बना लेंगे, क्योंकि जब ये थोड़ा सीख जाता है काजू तो अच्छे तरीके से ये पिस भी जाता है। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसका पाउडर बना लिया है, अलग से एक बाउल में निकाल लिया है हमने। देखिए इस तरीके से चिकना आपको पाउडर बना लेना है काजू का। अभी देखिए हमने यहाँ पे लिया है चार से पाँच चम्मच मिल्क पाउडर। ये ऑप्शनल है, यदि आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हो। डालने से स्वाद और बढ़ जाएगा, इसलिए हमने यहाँ पे मिल्क पाउडर का यूज़ किया है। दोनों को, काजू और मिल्क पाउडर को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अभी देखिए रोस्टेड पिस्ता जो था हमने देखिए इस तरीके से इसको भी पीस लिया है अंदर फिलिंग में भरने के लिए। अभी गैस पे पैन रखेंगे, हल्का सा इसे गर्म करेंगे। गर्म करने के बाद जिस कटोरी में हमने काजू लिया था उसी कटोरी से देखिए हमने ये एक कटोरी शक्कर लिया है। मतलब बराबर मात्रा लेना है आपको, डेढ़ सौ ग्राम काजू, डेढ़ सौ ग्राम शक्कर। मेज़रमेंट आप सही रखेंगे तो सही आपकी मिठाई बनेगी। और इस तरीके से देखिए आधा कटोरी हमने इसमें डाला है पानी और इसी के साथ हमें इसकी चाशनी बनानी है। ये देखिए एक तार की चाशनी हमें इसे बनानी है, मतलब चिपचिपापन आ जाना चाहिए, उस तरीके से हमें चाशनी तैयार करनी है। इसके उबाल लाने देते हैं हम। चाशनी में देखिए अच्छे से उबाल आ चुकी है। तो चेक करने के लिए आप फिंगर की सहायता से, दोनों फिंगर की सहायता से इस तरह से चिपचिपापन आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से आपकी दोनों उंगली इस तरीके से चिपकनी चाहिए, मतलब एक तार की चाशनी आपकी तैयार है। इस और इस टाइम पे हम गैस को ऑफ कर देंगे।
गैस को ऑफ करने के बाद हमने जो मिक्सचर बना के रखा है काजू और मिल्क पाउडर का, इसे हम डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें चाशनी के साथ इस मिक्सचर को मिक्स कर लेना है। चाशनी गर्म रहेगी तो इसके साथ ये अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएगा। एक चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे, इससे फ्लेवर अच्छा आ जाएगा। मिक्स कर लेंगे और लास्ट में आपको डाल देना है इसमें एक चम्मच भरकर घी। ये देखिए, इससे अच्छी आपकी मिठाई बनेगी एंड नीचे की जो तली रहेगी वो भी ये छोड़ने लगेगा। इस तरीके से बढ़िया तरीके से इसको मिक्स कर लीजिएगा घी के साथ में। तो ये देखिए, मिक्स करने के बाद आप देख रहे हैं ना, नीचे ये तली छोड़ने लगा है। तो इसे हम पैन से बाहर निकाल लेंगे और इसे आपको ठंडा कर लेना है। अब इसी पैन में हम क्या करेंगे, हमने जो पिस्ता का पाउडर बना के रखा था इसे भी आप मीडियम आंच पे अच्छे से गर्म कर लेंगे। गैस को हम ऑन कर लेंगे, मीडियम फ्लेम पे रखिएगा। और इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच जो हमने अभी काजू मिल्क पाउडर और शुगर का जो पेस्ट बना के रखा है, इसको आपको एक चम्मच इसके साथ मिक्स कर देना है, क्योंकि ये जो पिस्ता है ये हम फिलिंग में डालेंगे अंदर, इसीलिए हम इसमें मिक्स करेंगे इसके साथ, पिस्ता के साथ में। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे फूड कलर, इससे आपका कलर अच्छा आ जाएगा, अंदर की फिलिंग भी आपकी अच्छी दिखाई देगी। तो हमने इसमें पिस्ता का अच्छा हरा कलर डाल दिया है, देखिए इससे लुक अच्छा आ जाता है, इसलिए फूड कलर आप ऐड कर लीजिएगा। ये देखिए, बस इसको इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। ये देखिए, इस तरीके से, ज़्यादा देर आपको पकाने की ज़रूरत नहीं है इसे, बस आपको मिक्स करना है। ये हल्का सा पैन छोड़ने लगेगा, बस आप इसको बंद करके भी इसको आपको ठंडा कर लेना है। अभी देखिए, काजू का जो पेस्ट हमने बना के रखा था वो बढ़िया तरीके से ठंडा हो चुका है। इस तरीके से आप प्लास्टिक ले लीजिएगा और इस तरीके से प्रेस कर लीजिएगा, देखिए प्लास्टिक की सहायता से। अभी हम इसका क्या करेंगे, रोल बना लेंगे थोड़ा सा। ये देखिए, इस तरीके से हमने दो लोआ इस तरीके से काट लिया है। ये देखिए, जितना भी आप बना रहे हैं उस तरीके से आप ले सकते हैं। तो इतने बड़े लोहे हमने देखिए लिया है, इसको अलग अलग हम कर लेंगे। और देखिए, प्लास्टिक के ऊपर इस तरीके से लोहा को रख के आपको बेलन से इस तरीके से इसको फैला लेना है। इससे क्या होता है ना कि जो आप प्लास्टिक रखेंगे नीचे उससे आपका चिपकेगा नहीं, इजीली आपको निकालने में, क्योंकि काजू में थोड़ा चिकटपन होता है, तो इससे आपको मिठाई बनाने में इजी होगा, इसलिए हम ये प्लास्टिक को रखे हैं। इस तरीके से आप इसको बेलन की सहायता से देखिए इक्वली एकदम ऐसे फैला दीजिएगा। अभी पिस्ता के मिक्सचर को भी देखिए इस तरीके से रोल कर लीजिएगा हाथों की सहायता से, इजीली हो जाएगा। इसके अंदर हमें फिलिंग डालना है तो इस तरीके से रोल कर लीजिएगा। ये भी ठंडा हो चुका था तो आसानी से आपका रोल हो जाएगा। अभी देखिए इसके अंदर हमने पिस्ता का ये फिलिंग डाल दिया है। और अभी देखिए इस जो हमने रखा है नीचे पॉलीथिन, उससे आप क्या करेंगे, इस तरीके से आप रोल करने की कोशिश कीजिएगा। तो इजीली आपका बढ़िया सा देखिए रोल होते जाएगा और फिर आप इस प्लास्टिक को निकाल दीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से बढ़िया सा ये रोल हो जाएगा। बस एक बार यदि ये रोल हो जाएगा तो आप इस तरीके से इसको गोल कर दीजिएगा इक्वली। तो ये देखिए इस तरीके से आपको थोड़ा सा पतला बढ़िया सा इस तरीके से आप रोल कर लीजिएगा। और सेम जो दूसरा हमारा लोहा है, सेम हम इसी प्रोसेस के द्वारा उसको इस तरीके से बना लेंगे। बाद में इसको कटिंग करके रोल की कटिंग दे देंगे हम इसे। अभी देखिए दोनों रोल हमारे तैयार हैं, काजू और पिस्ता वाले। तो इसके ऊपर हमने देखिए ये सिल्वर पेपर चिपका दिया जो मिठाई के लिए आता है। तो इस तरीके से आप चिपका दीजिएगा। ये ऑप्शनल है, यदि आपके पास है तो आप डाल दीजिए, अदरवाइज़ यदि मिठाई को अच्छा लुक देना है तो आप लगा सकते हो। तो हमने देखिए ये सिल्वर पेपर लगा दिया, इससे मिठाई आपकी अच्छी दिखेगी। और रक्षाबंधन में यदि आप बना रहे हैं तो इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए अब हम इसको कटिंग कर लेंगे, रोल का साइज़ दे देंगे। साइज़ आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं। तो हमने देखिए इस तरीके से इक्वली इसको इस तरीके से काट लिया है। ये देखिए तो हमारे काजू पिस्ता के रोल एकदम तैयार हैं इस रक्षाबंधन के लिए। दिख रहा है ना एकदम सुंदर। और घर पे आप बिल्कुल आसान तरीके से, ज़्यादा चीज़ों भी इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप अंदर से आप देख लीजिए किस तरीके से इसकी देखिए फिलिंग है, कितना सॉफ्ट बना हुआ है। और यकीन मानिए आप मार्केट से भी ज़्यादा ये अच्छी मिठाई बनी हुई है। ये देखिए, तो इस रेसिपी को देखकर आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो आप लोग को पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलेंगे अगली रेसिपी में। Bye bye.